दोस्तों सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की playlist में आप बात करने जा रहे हैं एक और one of the most important topic है जिसका नाम है SRS Document. तो SRS Document बहुत इंपॉर्टेंट होता है भाई, इसको अच्छे तरीके से समझिएगा, क्योंकि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी सेमेस्टर या सेशनल जो भी एग्जाम आपका है उसके पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट एक टॉपिक माना जाता है। तो चलो इसको समझते हैं, लेकिन चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब करो भाई, लाइक करो, कमेंट करके बताओ वीडियो कैसी लग रही है और इस वीडियो को एंजॉय करो। तो SRS Document क्या होता है? और सॉफ्टवेयर रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन इसका फुल फॉर्म होता है, ये आप याद कर लीजिए, कोई आपसे फुल फॉर्म भी इसका पूछ सकता है, ठीक है। software requirements स्पेसिफिकेशन इसका फुल फॉर्म होता है, जो होता है कि is a document that describe the nature of a project software application. SRS basically क्या होता है, एक डॉक्यूमेंट होता है जो कि डिस्क्राइब कर रहा होता है एक प्रोजेक्ट के नेचर का, और जो सॉफ्टवेयर होता है या फिर जो एप्लीकेशन होता है उसे डिस्क्राइब कर रहा होता है कि ये सॉफ्टवेयर कैसा है, क्या करता है, कैसी फंक्शनलिटी है, बहुत सारी चीज़ें SRS Document के अंदर होती हैं, ठीक है। In short, the purpose of this SRS document is to provide a detailed overview of our software product. एक डिटेल्ड ओवरव्यू होता है कि यानी फ्रॉम स्टार्टिंग डेवलपमेंट से लेके और डेवलपमेंट जब पूरे सॉफ्टवेयर बन के रेडी हो जाता है वहाँ तक की जितनी भी चीज़ें होती हैं ना, सभी चीज़ें SRS Document के अंदर मेंशन होती हैं। इट्स पैरामीटर्स एंड गोल्स, उसके बाद this goals, this document describes the project target audience and its user interface, hardware and software requirements. अब देखो इस डॉक्यूमेंट के अंदर टारगेट जो आपकी जो सॉफ्टवेयर आपने बनाया है उसकी टारगेट ऑडियंस क्या है वो सभी चीज़ें डिस्क्राइब करते हैं। आपने प्रोजेक्ट बनाने के लिए कौन से हार्डवेयर को यूज किया है, आपकी कॉस्ट वगैरह कितनी आई, ठीक है, यूजर इंटरफेस वगैरह कैसा है, कैसे वर्क करेगा, वो सभी चीज़ें होती है। हार्डवेयर भी होता है। फिर software requirements, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है जब आप सॉफ्टवेयर को बनाएं या जब कोई यूजर इस सॉफ्टवेयर को यूज करेगा तो क्या क्या उसे रिक्वायरमेंट होनी चाहिए। तो काफ़ी जितनी भी चीज़ें होती हैं ना, सभी चीज़ें SRS Document के अंदर मेंशन की जाती हैं, ठीक है। I hope कि आपको सॉफ्टवेयर SRS समझ में आ गया होगा कि एक्चुअल में SRS Document क्या होता है, ठीक है। SRS structure and its parts, अब देखो कुछ पार्ट्स हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसे लाइटली ना लीजिएगा, इसे आप अच्छे से समझिएगा, ठीक है। Introduction, general description, functional requirements, interface requirements, performance requirement, design constraints, non functional attributes. आठवां नंबर पे है आपका प्रीलिमिनरी शेड्यूल एंड बजट जो है, अपेंडिसेस है, ये सभी चीज़ें आप बहुत ध्यान से समझिएगा और एग्जाम में आपको पूरी चीज़ें लिखनी रहेंगी, क्योंकि यार एक पेज तो लिखेंगे नहीं, दो तीन पेज लिखना होता है, तो ये सभी चीज़ें आपको आनी चाहिए। बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा थोड़ा भी आप जान लीजिएगा, हेडिंग के अंदर लिख दीजिएगा, ठीक है। और दूसरा चीज़ मैं ये बार बार कहता हूँ कि नॉलेज के लिए पढ़िए, एग्जाम में आप बहुत आसानी से लिख लेंगे। अगर आपका कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा तो एग्जाम में आप कहीं लिख लेंगे, एग्जाम ही क्या यार, कहीं भी आपसे कोई पूछेगा तो आप आसानी से आंसर कर पाएंगे। तो हमेशा नॉलेज के लिए पढ़िए, एग्ज़ाम वगैरह के लिए ना पढ़िए। अगर आप नॉलेज के लिए पढ़ेंगे तो एग्जाम आपका वैसे ही बहुत अच्छा होगा। तो पहले नंबर पर बात करते हैं इंट्रोडक्शन की। तो इंट्रोडक्शन में क्या है, पर्पस ऑफ दिस डॉक्यूमेंट। तो पहले नंबर क्या होता है कि इस डॉक्यूमेंट का पर्पस बताना होता है। इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में हम डॉक्यूमेंट का पर्पस वगैरह डिस्कस करते हैं, ठीक है। और जो होता है कि जिसमें सभी चीज़ें एक्सप्लेन वगैरह करना होता है, डिस्क्राइब करना होता है डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, ठीक है। सेकंड नंबर क्या आता है, स्कोप ऑफ दिस डॉक्यूमेंट। इस डॉक्यूमेंट का स्कोप क्या है, जैसे कि it also includes a description of development cost and time required, यानी कि जो सॉफ्टवेयर बनती है ना उसका, उसके बारे में डिस्क्रिप्शन अच्छे से लिखना होता है, फिर उसकी डेवलपमेंट कॉस्ट वगैरह या टाइम रिक्वायरमेंट वगैरह, ये सभी चीज़ें बहुत अच्छे से लिखनी होती है। ओवरव्यू वगैरह भी उसमें लिखना होता है उस सॉफ्टवेयर या प्रोडक्ट से रिलेटेड, ठीक है। उसके बाद देखो जनरल डिस्क्रिप्शन में क्या होता है, it includes objective of users, user characteristics, features, benefits, ये सभी चीज़ें उसमें लिखनी होती हैं। About why it's important is mention, और ये क्यों इंपॉर्टेंट है ये भी मेंशन करना होता है। It also describe features of, uh, user community and application domain. Application domain और जो, uh, यूजर्स कम्युनिटी के जो भी चीज़ें होती है ना, वो सभी चीज़ें वहाँ पे डिस्क्राइब करनी होती है। अब देखो functional, uh, requirements में क्या होता है, it describe the possible effects of a software system, in other words what the system must accomplish, ठीक है। Each functional requirement should be specified in following manner, जैसे कि डिस्क्रिप्शन भी होता है, क्रिटिकलिटी लिखनी होती है, टेक्निकल इशूज़ वगैरह होते हैं वो लिखने होते हैं, कॉस्ट एंड शेड्यूल होते हैं, रिस्क वगैरह होती है, ये सभी चीज़ें functional requirements के अंदर लिखने होते हैं, इस हेडिंग के अंदर लिखने होते हैं, ठीक है। अब देखो इंटरफेस रिक्वायरमेंट के अंदर क्या होता है कि इंटरफेस में क्या होता है कि सॉफ्टवेयर इंटरफेस है which mean how software program communicates with each other और यूजर्स, यानी कि जो सॉफ्टवेयर आपने बनाया वो यूजर से कैसे कम्युनिकेट करेगा, कैसे कम्युनिकेट करेगा, यानी कि यूजर इंटरफेस के थ्रू वो कम्युनिकेट करेगा। तो ये सभी चीज़ें होती हैं। कौन सा लैंग्वेज वगैरह, अ, यूज होगा, किस लैंग्वेज में कम्युनिकेट करेगा, कोडिंग वगैरह होती है, messages, uh, message are fully described and explained, ठीक है। अब देखो each functional requirement should be specified, specified in following manner like user interface, G U I, A P I, C L I, ये सभी चीज़ें होती है इंटरफेस रिक्वायरमेंट के अंदर, ठीक। पाँचवें नंबर पर क्या आता है, परफॉर्मेंस रिक्वायरमेंट। परफॉर्मेंस रिक्वायरमेंट में क्या होता है कि in this how a software system perform desired function under specific condition is explained, यानी कि जब कोई सॉफ्टवेयर बनता है तो कुछ कंडीशन पे वो काम कर रहा होता है, तो वो सभी चीज़ें भी दिखाई जाती हैं कि इस कंडीशन पे ये सॉफ्टवेयर ऐसे काम करेगा, इसकी परफॉर्मेंस ऐसी होगी, ये सभी चीज़ें डिसाइड की जाती हैं। और बल्कि specify speed and memory requirements भी दिस-, दिखाई जाती है कि ये सॉफ्टवेयर आपका आठ जी बी रैम पे चलेगा, चार जी बी रैम पे चलेगा, क्या क्या इसकी मेमोरी रिक्वायरमेंट होगी, क्या स्पीड होगी, ये सभी चीज़ें भी वहाँ पे दिखानी होती है, ठीक है। और जैसे कोई सॉफ्टवेयर आपने बनाया जो कि चार जी बी रैम पर ही चलेगा, दो जी बी रैम पे नहीं चलेगा, तो ये सभी चीज़ें भी वहाँ पे दिखानी होती हैं। अब बात करते हैं सिक्स नंबर पे डिजाइन कंस्ट्रेंट का। तो इसमें क्या होता है कि in this constraint which simply means limitations और restrictions are specified and explained for designing team.
तो डिजाइनिंग टीम के लिए कुछ लिमिटेशंस, कुछ रिस्ट्रिक्शंस वगैरह होते हैं, तो उसकी एक्सप्लेनेशन वगैरह की जाती है डिजाइन कंस्ट्रेंट के अंदर। एग्जाम्पल के लिए आप ले सकते हैं कि जैसे पर्टिकुलर एल्गोरिदम हो गया, हार्डवेयर का हो गया, सॉफ्टवेयर लिमिटेशंस हो गया, ये सभी चीज़ें इसके अंदर डिस्क्राइब की जाती हैं। नॉन फंक्शनल एट्रीब्यूट्स के अंदर क्या होता है कि it's, uh, in this non functional attributes are explain that are required by software system for better performance. Better performance के लिए, uh, इसमें नॉन एट्रीब्यूट्स वगैरह एक्सप्लेन किए जाते हैं अच्छे से। एग्जाम्पल के आप ले सकते हैं सिक्योरिटी, पोर्टेबिलिटी हो, यानी कि, uh, रिलायबिलिटी हो, रीयूजेबिलिटी हो, यानी कि रीयूजेबिलिटी मतलब कोड वगैरह जो हो आसानी से फिर से रीयूज, रीयूज किया जा सके, सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए अच्छा हो, ठीक है, रिलायबल होना चाहिए, एप्लीकेशन कंपैटिबिलिटी होनी चाहिए, डेटा इंटीग्रिटी होनी चाहिए, यानी जो डेटा वगैरह हो आपका इंटीग्रेट इंटीग्रिटी उसे मेंटेन रहनी चाहिए, स्केलेबिलिटी कैपेसिटी होनी चाहिए। ऐसी बहुत सारी चीज़ें जो होती हैं वो नॉन फंक्शनल एट्रीब्यूट के अंदर में आती हैं। आठवें नंबर पर क्या है, प्रीलिमिनरी शेड्यूल एंड बजट। अब शेड्यूल एंड बजट के बारे में इसमें सभी चीज़ें होती है, कॉस्ट वगैरह की, डेवलपमेंट कॉस्ट वगैरह, ये सभी चीज़ें इसके अंदर डिस्क्राइब की जाती है। और अपेंडिसेस के अंदर क्या होता है, डिफिनीशंस, एब्रीविएशंस, रेफरेंसेस वगैरह जो होते हैं वो अपेंडिसेस के अंदर आती है। आई होप ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। अब बात करते हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ गुड SRS। एक अच्छा SRS होने के लिए क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होनी चाहिए। पहले नंबर पे करेक्टनेस है। करेक्टनेस में क्या होता है कि फंक्शनैलिटी देखी जाती है कि जो सॉफ्टवेयर बना हो अच्छे से वर्क करे, परफॉर्मेंस देखा जाता है कि अच्छे से परफॉर्म करे सभी चीज़ जो भी जिसके लिए बनाया गया है, डिजाइनिंग उसकी बहुत अच्छी हो, कंस्टेंट एट्रीब्यूट्स वगैरह देखे जाते हैं उसमें, ठीक है। कंप्लीटनेस यानी कि जो सॉफ्टवेयर बना हो आपका पूरा कंप्लीट हो, ठीक है। कंसिस्टेंसी हो यानी कि एक ऑप्शन के बाद दूसरा ऑप्शन ओपन हो, कि ऐसा ना हो कि मैंने किसी बटन पे क्लिक किया कुछ और ही है बटन किस कोई और ही है मुझे फोटो या कोई एक्टिविटी दिखा दे, ऐसा ना होना चाहिए, कंसिस्टेंसी मेंटेन होनी चाहिए। फोर्थ नंबर पे अनएम्बिगुअस होता है। फिर फिफ्थ नंबर पे मॉडिफिएबिलिटी है कि यानी कि अगर हमें कोई मॉडिफाई करना चीज़ें हो तो भी बहुत ही आसानी हो उसमें मॉडिफाई किया जा सके। सिक्स नंबर पे होता है वेरीफिएबिलिटी होता है। S R S is correct when the specified requirement can be verified with the cost effective system to check whether the final software meets those requirement, the requirements are verified with the help of reviews. अब देखो वेरीफाई वगैरह भी किया जाता है, इसलिए वेरीफाई किया जाता है क्योंकि बाद में ये प्रॉब्लम ना आए। डॉक्यूमेंट वगैरह जब एक बार रेडी हो जाता है, उसके बाद सॉफ्टवेयर वगैरह बनाया जाता है, जब पब्लिश किया जाता है तो बहुत सारे प्रॉब्लम्स ना आए। कोई कह दे कि यार सॉफ्टवेयर तो कुछ और है, तुमने डॉक्यूमेंट में कुछ और लिख दिया है, या बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि मैच नहीं करती हैं बाद में, तो ये काफ़ी चीज़ें होती हैं। तो ये सभी चीज़ें वेरीफाइड की जाती है एज अ रिव्यूज़ की हेल्प से, ठीक है। फिर टेस्टेबिलिटी देखा जाता है, ये काफ़ी चीज़ें होती हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं जो SRS के अंदर में आती हैं।